धान की फसल में पोषक तत्वों का उचित प्रबंधन भी बहुत महत्वपूर्ण है। जैसा कि हम जानते हैं कि फास्फोरस, पोटाश और जिंक, इनका प्रयोग हम रोपाई के समय पे या बुआई के समय पे करते हैं और नाइट्रोजन का प्रयोग कुछ किसान रोपा, रोपाई के पूर्व करते हैं और बाकी जो नाइट्रोजन की मात्रा है वो रोपाई के बाद किसान दो बार प्रयोग करते हैं। तो बेहतर ये होगा कि नाइट्रोजन का प्रयोग हम जो लीफ कलर चार्ट है, एक पैमाना होता है जिस पे पाँच अलग-अलग रंग की पट्टियाँ बनी होती हैं, रंगों की पट्टियाँ होती हैं। पहला रंग बहुत पीला सा होता है, हल्का पीला होता है, फिर हल्का हरा होता है, फिर ऐसे ऐसे करते जो पाँचवें नंबर की पट्टी है उसमें गहरा हरा रंग हो जाता है। इन रंगों की पहचान के आधार पर हम धान के खेत में नाइट्रोजन का सही समय का पता लगा सकते हैं और इससे हमारे नाइट्रोजन की बचत होती है। जिन किसान भाइयों ने रोपाई द्वारा धान लगाया है अथवा सीधी बिजाई से धान लगाया है, वो लीफ कलर चार्ट का प्रयोग अगर आपने नाइट्रोजन शुरू में नहीं दी है, रोपाई के समय या बुआई के समय नहीं दी है, तो लीफ कलर चार्ट द्वारा पहली रीडिंग आप बुआई के 21वें दिन बाद और रोपाई के 14वें दिन बाद, ध्यान रहे बुआई के 21 दिन बाद या रोपाई के 14वें दिन बाद लें। और जिन किसान भाइयों ने नाइट्रोजन का प्रयोग बुआई के समय या रोपाई के समय किया है तो उनको सीधी बिजाई के केस में पहली रीडिंग लीफ कलर चार्ट द्वारा 28 से 30 दिन पे लेनी है और अगर रोपाई की गई है तो पहली रीडिंग 21 से 25 दिन पर लेनी है। और साथ ही हमें ध्यान रखना है कि अगली जो हमें रीडिंग है वो प्रत्येक सप्ताह के अं-, अंदर पर लेनी है। और रीडिंग लेने का सबसे उपयुक्त समय सुबह 8 से 10 बजे या दोपहर बाद 2 से 4 बजे का है। और रीडिंग लेते समय आपकी पीठ के पीछे सूरज होना चाहिए और शुरू से आखिर तक एक ही आदमी रीडिंग ले, ऐसा ना हो कि एक रीडिंग एक आदमी ले ले, दूसरी रीडिंग दूसरा आदमी ले ले, तो एक ही आदमी रहे। और खेत के सारे हिस्से में अलग-अलग स्थान से 10 बीमारी रहित पौधों या गुच्छों का चुनाव करें। 10 चुने हुए पौधों में से जो ताज़ा पूरी तरह से विकसित पत्ती हो उसका बीच का हिस्सा लीफ कलर चार्ट की जो रंग पट्टी है उस पर रखें और पत्ते को तोड़ें या नष्ट न करें। फिर यदि छः या यदि पाँच, जैसे एक से लेकर पाँच तक इसमें नंबर होते हैं, यदि तीन नंबर की जो रंग है, रंग की पट्टी है, उससे हमारी धान की पत्ती का रंग मैच कर रहा है यानी मिल रहा है, और दस में से छः पत्तियों का रंग अगर मिल, मिल जा रहा है तीन नंबर से जो क्रिटिकल वैल्यू है, तो हमें समझ लेना चाहिए कि नाइट्रोजन डालने का उपयुक्त समय आ गया है। इसका, इस रीडिंग की जो क्रिटिकल वैल्यू तीन आने पर हम धान में लगभग 20 से 25 किलोग्राम नाइट्रोजन प्रति हेक्टेयर का प्रयोग करें। अगर आप ऐसा करेंगे और फिर अगले हफ्ते फिर देखेंगे तो जब भी ज़रूरत हो उसके हिसाब से आप नाइट्रोजन का प्रयोग करेंगे तो आपको अधिक लाभ मिलेगा।